जोहार दोस्तों, आज की वीडियो में करने वाले हैं padha panchayat shasan vyavastha, जो कि जनजातीय शासन व्यवस्था की एक महत्वपूर्ण इकाई है। और यहाँ पे हम लोग पूरी सिलेबस को देखने वाले हैं। जनजातीय शासन व्यवस्था झारखंड के इतिहास का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। यदि हम लोग बात करें किसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप तैयारी कर रहे हैं यदि jpsc की, तो jpsc GS PAPER-2 का यह सेक्शन है, जहां से यहाँ से आपके 16 नंबर के सवाल आते हैं, 8 प्रश्न यहाँ से आते हैं। यदि हम लोग बात करें jssc CGL की, जेई की, उत्पाद सिपाही की या मैट्रिक इंटर लेवल की, जितने भी झारखंड के एग्जाम में होती है, शायद हम लोग पीजीटी की बात करें तो यहाँ से सवाल बनते हैं। झारखंड जीके आपके सिलेबस में है तो यहाँ से सवाल 100% बनेंगे और आराम से आप यहाँ से सवाल जो है बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। और इसके पहले हमने ये पूरी शासन व्यवस्था हमें पढ़नी है, मुंडा, उसके बाद नागवंशी, हमने ये दो टॉपिक को कर लिया है। आज तीसरा टॉपिक हम करने जा रहे हैं। पूरे टॉपिक्स को हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं। Analyze4u आप जरूर डाउनलोड करें और इस नंबर पे व्हाट्सएप करके आप मुझसे नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। उसके पहले आप कमेंट में जरा बताइएगा, हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि ये जो शासन व्यवस्था है, एक एक करके आप थोड़ा लिखिएगा कि मुंडा डैश करके कि किस जाति की है, नागवंशी डैश करके किस जाति की है, पढ़ा डैश करके, हम आज तो पढ़ा के बारे में बात करने ही वाले हैं। तो इस तरह से थोड़ा कमेंट करके बताइएगा तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। पढ़ा, हम बात कर रहे हैं आज पढ़ा शासन, padha panchayat shasan vyavastha के बारे में। तो सबसे पहले पढ़ा को हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर यह पढ़ा क्या होती है, तो चीज़ें हमें समझने में आसानी होगी। देखिए, मुंडा शासन व्यवस्था में हमने पढ़ा था कि सबसे छोटी जो इकाई होती है किसी भी शासन व्यवस्था की, वो क्या होती है, गांव होती है, मतलब विलेज होती है। उसके बाद हमने बोला था कि गांव को मिलाकर क्या बनता है, पट्टी भी बनता है। तो 5 7 11 इस तरह से, कुछ फिक्स नहीं है इसका नंबर, अलग अलग जगह पे अलग अलग इसकी जो है इकाई ली जाती है। तो लगभग 5-7 मिला के पट्टी बनती है, कुछ गांवों को मिलाकर पट्टी बनती है और कुछ पट्टियों को मिलाकर क्या बनती है, तो पढ़ा बनता है। हालांकि कहीं कहीं पे पट्टी नहीं होती, तो कुछ गांवों को मिलाकर डायरेक्ट पढ़ा भी होता है, ठीक है। तो कुछ गांव मतलब कितना फिक्स फिर भी नहीं है, लेकिन लगभग 12, 21, 22 इस तरह की संख्या ली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने समझा कि 12-22 गांव मिलाकर पट्टी बनती है, ठीक है। तो यहाँ पे सॉरी मतलब पढ़ा बनता है, हमने समझ लिया। तो यही चीज़ है, हम padha panchayat shasan vyavastha की बात करेंगे तो पढ़ा के अंदर एक पंचायत होगी जो कई सारे डिसीजंस लेंगी, ठीक है। चाहे हम बात करें जैसा कि मान लीजिए किसी का विवाह होना है या कोई भी झगड़ा हो गया, वो झगड़ा मतलब कि उसमें मर्डर केस ना होना चाहिए। मर्डर यदि होता है तो फिर इसमें इसका कोई भी रोल नहीं होने वाला, उसमें फिर पुलिस और कोर्ट का दखल अंदाजी होगा, उसमें इसका कोई भी रोल नहीं है, ठीक है। मगर उससे छोटा कोई भी मतलब मर्डर छोड़ के बाकी कोई भी यहाँ पे होती थी पहले, हालांकि अभी भी आप देखेंगे तो इसका अस्तित्व है हमारे झारखंड के शासन व्यवस्था में। आप यदि देखेंगे, गांव में आप यदि जाएंगे तो इसका असर आपको अभी भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग समझते हैं आखिर ये व्यवस्था क्या है।
तो सबसे पहले बात करें तो देखिए ये जो padha panchayat shasan vyavastha है इसके लिए एक इंपॉर्टेंट लाइंस बहुत फेमस है और वो लाइंस है पाहन गांव बनाता है एवं महतो गांव चलाता है। ठीक है, तो इससे सवाल भी आए हैं प्रीवियस ईयर में और सवाल आया था कि ये किस जनजाति से संबंधित है, तो ये उरांव से संबंधित है। तो आप जो पढ़ रहे हैं आज का टॉपिक padha panchayat shasan vyavastha, ये उरांव से संबंधित है। पहला सवाल बना। दूसरा सवाल यहाँ से पूछा जा सकता है कि पाहन, यहाँ पे जैसा कि हमने देखा कि पाहन गांव बनाता है, महतो गांव चलाता है, यह परंपरा जो है किस शासन व्यवस्था में है, तो आप आराम से लिख सकते हैं padha panchayat shasan vyavastha. जाति पूछे तो आप कौन सी जनजाति से है, तो उरांव जनजाति से है, ये भी आप आराम से लिख सकते हैं। आगे हम लोग बात करें padha panchayat shasan vyavastha, देखिए मुंडा जनजाति से मिलती जुलती है। जैसा कि हम यहाँ पे बात कर रहे थे कि कुछ गांवों से मिलाकर पट्टी बनती है, पट्टी मिला के पड़हा बनता है। तो ये जो शासन व्यवस्था है ये मुंडा शासन व्यवस्था से मिलती जुलती है, मगर सवाल एग्जाम में पूछ सकता है कि चलिए भाई मिलती जुलती है, ठीक है, स्टेटमेंट टाइप के सवाल पूछ सकता है। तो यहाँ पे सवाल ये पूछा सकता है कि दो तीन स्टेटमेंट दे देगा। नंबर एक स्टेटमेंट दे दिया कि padha panchayat shasan vyavastha मुंडा शासन व्यवस्था से मिलती जुलती है। नंबर दो पॉइंट, padha panchayat shasan vyavastha इस प्रकार से मुंडा शासन व्यवस्था से अलग है कि padha panchayat shasan vyavastha में महिलाएं भी भाग लेती हैं। तो ये दूसरा नंबर स्टेटमेंट हो सकता है। जी हाँ, हमने मुंडा और नागवंशी शासन व्यवस्था पढ़ा, उसमें कहीं भी महिलाओं का योगदान नहीं था। महिलाएं बैठकों में कोई भी निर्णय हो रहा, डिसीजन हो रहा, उसमें डिसीजन मेकिंग में कोई भी रोल महिलाओं का नहीं था, फीमेल्स का नहीं था। बट यदि हम लोग बात करें इस शासन व्यवस्था की, इसमें महिलाएं भाग लेंगी, इसलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है शासन व्यवस्था हो जाती है जहां पे महिलाओं का भी योगदान सराहनीय है। तो ये एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, यदि आपसे एग्जाम में पूछे तो जरूर ये सवाल पूछ सकता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करेंगे उरांव जनजाति की। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि संथाल जो जनजाति है वो झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति है और 35% के साथ नंबर एक जो है झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति थी। हम यदि उरांव जनजाति की बात करें तो ये झारखंड की दूसरी सबसे बड़ी है 18.14% के साथ। ठीक है, 18.14% ये दूसरी है। और पहली कौन सी है, तो हमने बोला था संथाल, जिसकी परसेंटेज यहाँ पे है 35%। हम बात कर रहे हैं झारखंड की, थोड़ा सा इसको ध्यान दीजिएगा। यदि हम लोग बात करें कि सर्वाधिक आप इसको कहाँ पे देखिएगा, तो मैं जरा मैप में दिखाना चाहूँगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दक्षिणी छोटा नागपुर, ये डिवीज़न है, ये प्रमंडल है। ठीक है, हमें पता है कि यहाँ पे देखिए एक तो पलामू डिवीज़न में आपको मिलेगा और ये साउथ छोटा नागपुर डिवीज़न में मिलेगा। यदि डिवीज़न की हम लोग बात करें, प्रमंडल की बात करें, तो हमारे झारखंड में कितने प्रमंडल हैं, तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पांच प्रमंडल आपको देखने को मिलेंगे। जहां पे यदि हम लोग बात करें ये उरांव जनजाति कहाँ पे देखने को मिलेगी, तो एक तो पलामू डिवीजन में मिलेगा और साउथ छोटा नागपुर में मिलेगा। हालांकि आपको ये संथाल परगना और नॉर्थ छोटा नागपुर में भी दिखेगी, मगर काफ़ी कम संख्या, 90% आपको ये साउथ छोटा नागपुर और पलामू में ही दिखेगी। ये महत्वपूर्ण है लाइन जो आप इसको याद कर सकते हैं।
ठीक है, यदि हम लोग बात करें, देखिए उरांव अपने आप को कुड़ुक कहते हैं, उनकी जो भाषा है वो भी कुड़ुक है, ठीक है, और कुड़ुक का मतलब होता है मनुष्य। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आपके एग्जाम में सवाल पूछ सकता है। और यदि हम लोग बात करें कि जैसा कि हमने देखा था कि यदि हम संथाल की बात करें तो वो प्रोटोस्टोलाइट से संबंधित है। उसी प्रकार से यदि हम लोग बात करें तो ये द्रविड़ समूह से जो है संबंधित है। कौन सी? उरांव। उरांव जो है वो द्रविड़ समूह से ये संबंध रखती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इनका जो निवास स्थान है वो दक्कन माना जाता है। दक्कन का पठार यदि आप बात करें इंडिया का मैप के मैप में, तो आपको इस जगह पे दक्कन का पठार मिलेगा, जो कि महाराष्ट्र वाला रीजन है, जहाँ पे काली मिट्टी वगैरह पाई जाती है। और दक्कन का पठार काफ़ी पुराना पठार है, ठीक है, ये आप दिमाग में रखिएगा। तो यहाँ तक हमने चीज़ों को समझ लिया। अब हम लोग आगे बात करेंगे, ये मैप ऑलरेडी हमने कर लिया है, अब हम लोग आगे चीज़ों को देखेंगे। देखिए padha panchayat shasan vyavastha ये इंग्लिश में हमने लिखा है, चूँकि हमारी जितनी पीडीएफ बनती है वो इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम के छात्रों के लिए बनती है, तो इसलिए यहाँ पे इंग्लिश आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद हम लोग बात करें तो ये शासन व्यवस्था दो स्तर पर काम करती है। जी हाँ, ये शासन व्यवस्था टू लेयर पे काम करती है। एक तो है ग्राम पंचायत और दूसरा है पढ़ा के स्तर पर, पढ़ा पंचायत। तो एक तो गांव हमने बोला सबसे छोटी इकाई, और दूसरा है पढ़ा पंचायत जो कि पढ़ा के स्तर पर होगा, मतलब कुछ गांव को मिलाकर पढ़ा बनेगा। तो यहाँ पे आपको पट्टी नहीं देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको पढ़ा देखने को मिलता है, गांव के बाद पढ़ा मिलता है, ठीक है। यदि हम लोग बात करें ग्राम पंचायत की, तो ग्राम के अंदर एक पंचायत होती है, मतलब जैसे मान लीजिए एक गांव है तो गांव के कोई भी डिसीजन लेना है, ठीक है, कुछ भी हो गया, झगड़ा हो गया, कुछ भी हुआ, या कोई टैक्स कलेक्शन करना है, तो उसके लिए जो है ग्राम पंचायत होती है। जैसे अभी पंचायत सिस्टम होता था ना, अभी जैसे होती है, तो पुराने समय में हम बात करें हमारे झारखंड में, तो उरांव जनजाति में उनकी एक गांव में एक पंचायत होती थी, ठीक है, जिसे हम उसकी ग्राम पंचायत कहेंगे, क्योंकि ये गांव की पंचायत है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गांव के पंचायत में जैसा कि हमने अभी दो लाइन पढ़ी थी महतो और पावन के बारे में, वही यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। तो गांव पंचायत में चार महत्वपूर्ण पोस्ट आपको दिखेगा, एक तो महतो, पाहन, ठीक है, तो यहाँ पे महतो है, पाहन है, भंडारी देखने को मिलेगा और बैगा देखने को मिलेगा। ये चार महत्वपूर्ण पद हैं, ठीक है, जो देखने को मिलेगा। पाहन आपको पता है कि गांव का पुजारी होता है, ये गांव में कोई पूजा पाठ वगैरह होगा तो उसको हम लोग पाहन बोलते हैं, और इसको एक भूमि दी जाती है जिसको पहनई खेत बोला जाता है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, पहनई खेत बोला जाता है या पहनई भूमि बोली जाती है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें महतो का काम क्या है, तो महतो जो है वो गांव पंचायत जो यहाँ पे बना था उसका प्रधान होगा, को कोई भी डिसीजन वो लेना चाहेंगे वो ले सकते हैं, बशर्ते मैंने बोला था कि मर्डर केस नहीं होना चाहिए, मर्डर केस से नीचे वाला कोई भी होगा तो प्रशासनिक और न्यायिक दोनों ही अधिकार उनके पास होते हैं। प्रशासनिक का मतलब है एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, मतलब कि शासन व्यवस्था वो चला सकते हैं, कोई भी बोलेंगे कि भाई ये आप रूल आपको मानना पड़ेगा, वो हो गई। और न्यायिक का मतलब है कि प्रशासन वो चला रहे हैं, मान लीजिए किसी को कोई दिक्कत आ गई, ठीक है, किसी प्रकार का झगड़ा हो गया, तो उसमें जो है ये एक तरह का जज का जो है जज की भूमिका में भी रहते हैं, तो वो न्यायिक अधिकार, दोनों ही अधिकार इनके पास होते हैं। तो ये हमने देखा। उसके बाद भंडारी, भंडारी जो है वो मैसेंजर का काम करता है। मैसेंजर का मतलब है संदेश वाहक का काम, मीन्स पोस्टमैन वाला काम ये भंडारी करता है। देखिए आगे इस शासन व्यवस्था में और एक इंपॉर्टेंट पद हम लोग देखने वाले हैं जो संदेशवाहक का काम करेगा, मगर यहाँ पे ग्राम पंचायत की हम लोग बात कर रहे हैं, ध्यान देखिएगा। ग्राम पंचायत में जो संदेशवाहक का काम करता है वो भंडारी करता है। और बैगा जो है, बैगा एक महत्वपूर्ण पोस्ट है और बैगा जो है इसे बैदा भी कहते हैं, पाहन को सहयोग करता है, यह सामंतक ग्रामीण देवताओं की पूजा करता है, ठीक है, और उन्हें शांत करने का कार्य करता है। देखिए ये जो बैगा पोस्ट है वो बहुत पुराना पोस्ट है। जब महतो का पोस्ट नहीं हुआ करता था तब बैगा का पोस्ट होता था, और बैगा ही जो है क्या करता है, एक तो धार्मिक वाला काम भी करता था और पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी उसके पास थी। मगर बाद में क्या हुआ कि एक महतो का पोस्ट बनाया गया और इसके जो अधिकार है वो महतो में ट्रांसफर कर दिया गया और महतो के पास जो है एडमिनिस्ट्रेटिव पावर मतलब कि प्रशासनिक और न्यायिक दोनों अधिकार दे दिए गए और धार्मिक अधिकार जो है वो पाहन को दे दिया गया। ये हमने देख लिया। अब हम लोग आगे बात करेंगे और आगे इंपॉर्टेंट क्या है, आगे महत्वपूर्ण यह है कि पढ़ा पंचायत की हम लोग बात करेंगे, पढ़ा पंचायत कैसे बनता है। देखिए हमने अभी क्या बोला कि padha panchayat shasan vyavastha में एक तो ग्राम होगा और दूसरा पंचायत होगी, पढ़ा पंचायत होगी। ग्राम पंचायत और पढ़ा पंचायत हमने बोला था अभी, हमने पिछली अभी यहाँ पे हमने देखा ही था कि दो स्तर पे काम करती है, एक तो गांव के स्तर पर ग्राम पंचायत और दूसरा है पढ़ा के स्तर पर पढ़ा पंचायत। तो हमने ग्राम पंचायत के बारे में ये चार पोस्ट देख लिया जो महत्वपूर्ण, जहां से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाएंगे। अब हम लोग देखने वाले हैं कि पढ़ा के स्तर पर पढ़ा पंचायत में कौन कौन से महत्वपूर्ण पोस्ट होने वाले हैं। तो पढ़ा पंचायत जो है वो बनेगी पाँच सात ग्यारह बाईस इक्कीस बाईस, जैसा कि हमने बोला कि इसके गांव की संख्या फिक्स नहीं है, मगर लगभग पाँच छः सात इक्कीस बाईस इस तरह के गांव को मिलाकर जो है पढ़ा पंचायत बनता है। और पढ़ा पंचायत क्या है, एक अपीलीय न्यायालय है, मतलब कि जब ग्राम पंचायत की का जो है वो नहीं कोई संभाल पाएगा चीज़ों को, वहाँ से आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाया तो आप अपील कर सकते हैं पढ़ा पंचायत में। पहला इसका रोल है। दूसरा रोल है, मान लीजिए एक गांव से ज़्यादा गांव के बीच में कोई दिक्कत आ गई, ठीक है, उस कंडीशन में ग्राम पंचायत जो है यहाँ पे फैसला नहीं देगी, वहाँ पे पढ़ा पंचायत फैसला देने वाली है। तो ये इंपॉर्टेंट है। और इस पढ़ा पंचायत की शासन व्यवस्था में जो प्रमुख पद है वो एक तो पढ़ा राजा है, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग देखेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे पढ़ा राजा, फिर दीवान देखेंगे, फिर यहाँ पे हम लोग मंत्री देखने वाले हैं, फिर कोटवार, पेनभरा हम देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे पढ़ा राजा की। तो जैसा कि पढ़ा होता है, जैसा कि हमने बोला कि गांव को, कुछ गांव को मिला के पढ़ा बनता है, तो पढ़ा का जो हेड होता है उसको पढ़ा राजा बोलते हैं। ये सारे मामलों का निपटारा करेगा, जैसा कि हमने बताया अभी कि दो या दो से अधिक गांव के बीच में कोई दिक्कत आ गई तो यही निपटारा करने वाला है। उसके बाद है दीवान। दीवान का काम होता है कि कोई दीवाना कहता है, पागल समझता है वाला बात, ठीक है, कि यहाँ पे पढ़ा राजा का जो सहायक होगा वो कौन होगा, तो वो हो जाएगा दीवान। देखिए पढ़ा राजा का सहायक दीवान होगा, ठीक है, असिस्टेंट दीवान होगा। तो ये गाना मैंने बोला कि कोई दीवाना कहता है, इसलिए आपको मैंने बोला कि दीवाना वाला काम है यहाँ।
दीवाना वाला काम है ये, दीवाना वाला काम मतलब सहायक वाला काम। तो कोई दीवाना होगा तो वह सहायता वाला ही काम करेगा, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है मंत्री। मंत्री का काम जो है पढ़ा का सलाहकार होगा। मंत्री क्या करेगा? सिर्फ सलाह देगा। सलाह देगा मतलब वो करेगा या नहीं करेगा, पढ़ा उसे मानेगा या नहीं मानेगा उस पर डिपेंड करेगा पढ़ा राजा पे। मगर जो सलाह देने का काम वो करता है वो मंत्री करता है, ठीक है। तो दीवान और मंत्री में डिफरेंस होता है, थोड़ा सा ही डिफरेंस है, एक तो सहायक है और दूसरा है सलाहकार। उसके बाद है कोटवार। तो पढ़ा पंचायत में संदेश वाहक का जो काम है वो कोटवार करेगा। जैसा कि हमने अभी देखा था कि भंडारी जो है वो जो ग्राम पंचायत थी उसमें संदेश वाहक का काम करता था, मगर यदि हम पढ़ा पंचायत की बात करेंगे, क्योंकि ये दो लेवल पे काम करेगी, तो पढ़ा पंचायत में कोटवार ये काम करेगा। संदेश वाहक का काम कौन करेगा? कोटवार करेगा, मतलब पोस्टमैन का काम यही करेगा, ठीक है। भंडारी ग्राम पंचायत में संदेश, तो हमने ये लिख भी दिया था यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें तो पेन भरा। पेन भरा जो है, पेन भरा मतलब पानी भरने वाला, नाम से ही आपको देखने में लग रहा होगा। तो खान पान का जितना भी व्यवस्था करना है, कोई भी बैठक वगैरह हो रही है, वो पेन भरा करने वाला है। उसके बाद है डाड़ा पंचायत। तो कई गांवों को मिलाकर कहीं कहीं पे एक संगठन बनता है जिसको डाड़ा पंचायत कहते हैं, जहाँ पे कोई जो गांव के सदस्य होते हैं, ठीक है, तो वो सदस्य वहाँ पे बन जाते हैं और उनको कई सारे अधिकार दिया जाता है, कर्तव्य भी बोला जाता है और उनको पहचान चिन्ह भी दिया जाता है। तो हो सकता है एग्जाम में यह सवाल आपसे पूछे। उसके बाद है पढ़ा पंच। तो आश्विन पूर्णिमा के दिन इसका जो है आयोजन किया जाता है और padha panchayat shasan vyavastha में पाहन और महतो दोनों का अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान है। इस तो I hope सारी चीज़ें आपको यहाँ पे स्पष्ट हो गई होंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.